दोस्तो चुट्टी की दिन हमारा ज्यादा तर टाइम टीवी शो देखने में जाता है। इंडिया में आजकल कई रियालिटी शोज पापिलर हो गए हैं और वीकेंड पर तो रियालिटी शोज की लाइन लगी रहती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये शोज असल में बहुत ही फेक और स्क्रिप्टेड होते हैं और अपने टी आर पी वड़ाने के लिए लोगों के एमोशन से खुब खिलवाड करते हैं। और फिर आपके एमोशन से ही पैसे कमाते हैं और आप अपने अपने सूपर स्टार को लेकर लड़ते रह जाते हैं। इसका नाम है इंडियन आइडल और शोओ ने रोने और रुलाने में पॉपिलर टीवी क्यारेक्टर सिमर को भी पीछे छोड़ दिया है। इस शोओ में लोग इतना रोते हैं, इतना रोते हैं कि यह गाने का नहीं रोने का कॉमपडिशन चल रहा हो। सबसे बड़ी बात यह है कि यहां जो अपना टैलेंट दिखाने आता है, उसकी कानी इतनी दर्दबरी दिखाए जाती है कि कोई भी बिरानोय नहीं रह पाता है। लेकिन अगर आपसे यही पूछेंगे कि जिस शोओ के आडिशन में पैसे देकर पास किया जाता हो, वहां कोई गरीब कैसे एंट्री लेता होगा। और एक बार को अगर इसे सच मान भी लें, तो क्या यह अपनी लाइफ पर बरतन दोते हुए, कचरा उठाते हुए और वीडियो भी खुद ही बना कर डाल देते हैं। असल में एक बहितरीन ट्रिक है, जिसमें एक एमोशनल कहानी से आपको जोडा जाता है, ताकि आप पूरे सीजन बिना कोई एपिसोन मिस्किये इस शोओ को देखें और शोओ की टी आरपी बढ़ सकें। इसके लिए जजजेज भी घड़याली आसू बाते हैं। इस शोओ में स्टेज पर परफॉर्म करने वाले कंटस्टंट अक्सर यह दावा करते हैं कि आउडिशन पूरी तरह फेक होते हैं। जिसके दो ही मकसद होते हैं। एक तो अजीब हो गरीब हरकते करवा के जजजेस का एंटेटेन्मेंट करना और दूसरा लोगों से व्यूज लेना। ज्यादा तर केसे में विनर पहले से ही डिसाइड होता है। जैसे कि जो भी कंटस्टंट ज्यादा तियार भी दिलवाता है उसको विनर बना दिया जाता है। अपने धिमाग और अपने घर को जंग का मैदान कैसे बनाना है उसकी ट्रेनिंग देने के लिए भी एक प्रॉपर टीवी शो आता है। इसका नाम है बिग बॉस। इस शो को बनाई गया है गाली गलोज और मारपीट की थीम पर। का फालुदा क्यों करवाएगे। और इसी वज़े से बिग बॉस टीवी का मोस्ट कॉंट्रोवर्शिल शो है। यहां दिन भर तू-तू में होती रहती है और खुलती है टीवी की संसकारी बवों की बोल। इस शो की खासियत है कि आप इसे एगनॉर नहीं कर पाएंगे और करती गालिया यूज होती है ना कि इसे परिवार के साथ तो आप देखी नहीं सकते हैं। अधिक्कत यह कि शो की भी अपनी एक ओडियंस है जो इसकी खूब लॉयल फैन है। यह और बात दोस्तों अगर आपको लगता है कि यहां की एक एक वीडियो आप तक आती है तो आप TRP वाले ट्रैप में फस जाओगे और यह दावे शो के कुछी कंटेस्टेंट ने टाइम टाइम पर किये हैं। पूरी कहाने का कंक्लूजन यह है कि जिसे आप रियालिटी शो समझते आ रहे हैं वो पूरा का पूरा स्क्रिप्टिड होता है जहां बिना बात इसका नाम था राखी का स्वेंबर याद आया एक ऐसा शो जिसने इंडिया के सबसे इंपॉर्टेंट हिस्से का ही मजाग में डाला यानि यह शो के मेकर्स ने शादी जैसे इंपॉर्टेंट टॉपिक को पैसे के लिए तार तार कर दिया क्योंकि शो में नकली शादी और क्ली स्वेंबर कोई रच डाला गया इस शो में राखी मेडम के लिए इतने रिष्टी आये के पूछो इमा और तारीफ इतनी कि कोई भी सुनकर अपना सिरफ इठ ले और इसमें जितने भी धूले आये थे वो सब बॉलीवोड लाइन के छोटे मोटे स्रगलर्स निकले ले जैसे दैसे करके मैडम ने एक अजीब सा दूला ढूण भी लिया लेकिन उससे भी अंगूटी पहना के छोड़ दिया मतलब इतनी लंबी स्क्रिप्ट लिख दी मेकर्स ने कि आज भी मैडम कुमारी है और जिसे चुना था वो कहा गया पता नही नमबर फूर डांस इंडि वैसे भी बहुत चलता है जिसकी वजए से लाखों टैलेंटिड वच्चे पीछे रह जाते हैं जी या दोस्तों हम बात कर रहे हैं डांस इडिया डांस यानी डी या ओडिशन देने तो बहुत लोग आते हैं लेकिन स्टेज पर परफॉर्म वही लोग कर पाते हैं जिनके पास या तो पैसा होता या पावर अब बोलोगे कि शो पर आम जनता भी आती है तो दोस्तों ये सब शो टी आरपी बढ़ाने के लिए और जज़स का मनुरंजन के लिए बुलाये जाते हैं क्योंकि अगर वाकई में इनके घर में भुकुमरी है तो ये शो तक कैसे आए इन का जवाब तो अब यही लोग दे सकते हैं इन सब रियालिटी शो में एमोशन है ट्रामा है लेकिन रियालिटी बिल्कुल भी नहीं है हर एमोशनल सीन पर ऐसा ड्रमाटिक म्यूजिक चला दिया जाता है कि नकली से नकली सीन भी असली लंगने लगता है और आपको रुला क पर शो से जोड लेता है नंबर फाइब कौन बनेगा करोड़ पती सोनी टीवी पर एक ऐसा भी रियालिटी शो आता है जिसमें चीत कर भी आपके सपने पूरे नहीं हो पाते हैं सोनी टीवी पर साटड़े संड़े आने वाले के वी सी को तो आप जरूरी जानते होंगे अर लेकिन इसका 30% अमाउंट TDS के नाम पर काट लिया जाता है और चीतने वाले को 70 लाख में सब्र करना पड़ता है वैसे KBC में आपको fastest finger first above पसंद होगा पर क्या आपको पता है कि इस राउंड के बाद बच्चन सा आप ब्रेक क्यों लेते हैं अरे भाई ताकि हाट सीट पर चुड़ी रह सके और KBC के साथ साथ TRP का गेम भी चलता रहे नंबर सेक्स मैं वर्सेज वायल्ड अगले नंबर बनाता है मैं वर्सेज वायल्ड जिसमें beer grills, wedge, non wedge तो छोड़ो मरे हुए जानवरों को भी नहीं चोड़ते हैं और कीले मकोले तो ऐसे खाते हैं जैसे noodles का र YouTube के team होती है और बात की जाए गरा stuns की तो वो भी इतने ही fake होते हैं जितने की जानवरों के साथ उनकी दोस्ती मतलब हाद होती है अब आप ही सोचिए, बला क्या जंगल के सारे ही जानवर भाई के दोस्त हैं, कि हार किसी को गले लगाए गूमते हैं? भाईयों असल में सारे जानवर ट्रेंड होते हैं, कीडे तो ये बस हमें उल्टी करवाने के लिखाते हैं, है ना शौकिंग? हाँ, मगर मोदी जी वाले अपिसोड के बारे में हम कोई टिपड़ी नहीं करना चाहेंगा दोस्तों, फेक शोज की लिस्ट में स्प्लिट्स विला भी पीछे नहीं है, जिसमें सनी लिओन अपने होसने के जलवे दिखाने आती है टाइम-टाइम पर इसके ंटस्टन्ट बताते हैं कि शोग कंप्लेट्ली स्क्रिप्टेड है इसमें कंटस्टन्ट प्री-प्लैंड थे którego साबसे एक्ट करते हैं ताकि उनका स्क्रीन टाइम ज्यादा मिल सके साथ ही मेकर्स की डिमांड होती है कि वो कुछ ऐसा करें जिससे शो की टियार भी बढ़ जाए इसलिए शो फेक लव एंगल से ट्राइंगल और जाने क्या-क्या दिखाया जाता है इसमें दोस्तों चलिए अब आपको कुछ और पॉइंट्स के जरिये इन शोस की रियालिटी के बारे में बताते हैं दरसल लेजेंडरी कारियोग्रफर सरोज खान की बेटी ने अपने एक बयान में कहा था कि उनकी मा ने रियालिटी शो की आफर एकसेप्ट करना ही बंद कर दिया था क्योंकि उनको कुछ कंटस्टिंट को फेवर करने के लिए बोला गया था उन्होंने आगे गा कि उनकी मा जो की एक बलंट परसन थी उन्होंने वलत को सेहने के बजाए शो को छोड़ना सही समझा वैसे एक रिपोर्ट में ये भी बताया गया कि सो कॉल्ड रियालिटी शो रोडीज की कंटस्टिंट को एक कॉन्ट्राक्ट साइन करना पड़ता है जिसके बाद उनको बैक स्टेज और प्रड़क्शन सीक्रिट्स शेयर करने की मनाई होती है और ये कॉन्ट्राक्ट तोड़ने पर उने मेकर्स को 10 लाख रुपए बतार फाइन दिना पड़ता है रोडीज की ये कंटस्टिंट पलगने का था कि शो पूरी तरह स्क्रिप्टिड होता है जिसको जनता पसंद नहीं करती है उसको शो से निकाल दिया जाता है और वाइल्ड कार्ट एंट्री भी व्यूस के साब से दी जाती है तो दोस्तों ये थे वो रियालिटी शो जिनके टेली कास्ट होने का टाइम होते ही हम टीवी के तरफ दौल पड़ते हैं आज कौन किस से लड़ेगा? किस की होगी शो से विदाई? लेकिन हम मैं उमीद करता हो कि आपकी आखोस इन शोस के एमोशन का परदा उठ गया होगा हम फिर हाजर होंगे एक और नैसी नई वीडियो के साथ तब तक के लिए अगर आपको वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक करें और शेर करना ना भूले और अगर आप चैनल पर ना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करें